नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी डिजाइनर कपड़े का Blouse Cutting एंड स्टिचिंग। तो देखिए, सबसे पहले मेन चीज़ है हमारा अस्तर, और इसकी जो डिजाइन है वो भी मैं आपको दिखा दूं किस तरीके का ये बना हुआ है। तो यहाँ पे हम इसको लहंगे का ब्लाउज भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये तो सिलने आया है, ये नहीं पता ये लहंगे का है या साड़ी का है। और इसमें लगा हुआ है बीच में जोड़। तो सबसे पहले हम इस जोड़ को निकालेंगे। और यहाँ पे लेस भी दी गई है, वो हमें बाजू पे लगानी है। तो एक बाजू पे तो पूरे पे लगी हुई है, वैसे हम इसको अलग से लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो लेस मैंने निकाल ली है और इसको आधा आधा करके बाजू पे लगाना है। अब देखिए, यहाँ पे हमारा कपड़ा है वो इस तरीके से है और ये कपड़ा है वो प्लेन है। तो प्लेन कपड़े का बनाएंगे हम आगे का पल्लर, और जो डिजाइन का कपड़ा उसको बनाएंगे हम पीछे की साइड। तो सबसे पहले हमें अस्तर का कटिंग करना है। तो देखिए, यहाँ पे हम पहले अपनी चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो जैसे हमारी चेस्ट है 21 इंच, उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे, यानी कि हमारी चेस्ट है 42, तो यहाँ पे हमें 3 इंच लेना है सिलाई के लिए। तो हमारा यहाँ पे जो एक पल्लर है वो 21 इंच का है और 3 इंच हमने सिलाई के लिए कपड़ा अलग से लिया है। इसको हम डबल करेंगे। यहाँ पे देखिए हमारे अस्तर की लंबाई है वो 15.5 इंच है। अब हमें यहाँ पे शोल्डर लेनी है 5.5 इंच। आरूमल लेंगे हम 6 इंच और यहाँ से गोलाई। गले की चौड़ाई हम यहाँ पे 2.5 इंच की रखेंगे। गले की लंबाई यहाँ पे रखेंगे हम 6 इंच, क्योंकि हमारा जो गला है पीछे का वो डिजाइन का है, उसको हमें देखते हुए कटिंग करना है।
अब देखिए यहाँ पे शोल्डर हमारे जुड़े हुए हैं तो इनको अलग करेंगे, एक पल्लर हम निकाल लेंगे। ये हमारा पीछे का है। आधा इंच हमें यहाँ पे आरूमल का कटिंग करना है। तेरह इंच पे लगाएंगे हम यहाँ पे तीरे का निशान। एक इंच हम यहाँ पे लेंगे और इसको ऐसे गोलाई में। अब हमें यहाँ पे लगाना टक्स का निशान दस इंच पे। अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। इक्कीस इंच है, इक्कीस का हम आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगा हमारा साढ़े दस इंच। ये हमारा फिटिंग का है। साढ़े दस इंच का हम आधा करेंगे तो आधा इंच हम छोड़ देंगे तो दस इंच का आधा करेंगे तो यहाँ पे हमारी प्लेट आएगी पाँच इंच पे। ये हमारी नीचे की प्लेट। अब हम यहाँ पे लेंगे दो इंच अलग से, दो इंच की हम यहाँ पे दूरी रखेंगे इस तरीके। एक प्लेट का निशान हम यहाँ पे लगा लेंगे और इसके लिए भी हमें दो इंच की दूरी रखनी है। ये हमारा नीचे का तीरा है। सबसे पहले हम पीछे का पल्ला निकालेंगे। इसका जो डिज़ाइन है वो हमें बराबर रखना है गला। तो देखिए यहाँ पे हमारा ये पीछे का पल्लर कट गया और पीछे की जो प्लेट है उसका निशान हम इस तरीके से लगाएंगे बीच में। तो यहाँ पे हमने ये कपड़ा रखा है वो अंदर की साइड तुरपाई करेंगे। यहाँ पे बाजू की डिजाइन बनी हुई है तो इसकी जो चौड़ाई है कपड़े की वो है उन्नीस इंच। यहाँ पे हम पाँच इंच लेंगे। आप लोग बोलेंगे कि आपने पाँच इंच क्यों लिया है, तो इसको हमें चौड़ाई बढ़ानी है तो हमने यहाँ पे पाँच इंच लिया है।
और इसका भी कटिंग अच्छा लगता है इस तरीके का। और मोरी की कटिंग नहीं करेंगे हम, क्योंकि मोरी हमारी चौड़ी है। कस्टमर की जो मोरी है वो चौड़ी है। यहाँ पे हमारी जो मोरी है वो चौदह इंच की है, तो सात इंच हमारा यहाँ पे आएगा इस तरीके से। अब दूसरी बाजू को भी इसी तरीके से रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे आधा इंच हमारा कपड़ा ये दबा हुआ है, तो इसको अगर हम खोलेंगे तो इसी के बराबर आएगा इस तरीके से। तो दोनों बाजू हमारी बराबर है। तो अगर आप इसमें अस्तर लगाना चाहें तो इसी को रख के अस्तर की कटिंग कर लें। अभी हमारा आगे का पल्लर है, तो यहाँ पे हमारी सिलाई है, इसको भी खोल लेंगे अच्छे से। इससे क्या लंबाई मिल जाएगी हमें पूरी। तो कपड़े को हमने डबल कर लिया है। अब यहाँ पे हम अपना आगे का पल्लर रखेंगे, देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे रखेंगे हम अपना नीचे का पार्ट। और जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप अस्तर लगाना चाहें तो बाजू में अस्तर भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए डिजाइनर ब्लाउज की कटिंग पहले आपको अस्तर पे करनी है, फिर उसको रख के कटिंग करना है। और ये हमारा पीछे का है। यहाँ पे देखिए हमारा जो गले का जो शेप है वो हमें अपनी जो कटिंग है ढाई इंच की चौड़ाई पे ही कटिंग करना है, चाहे हमारा डिजाइन कैसा भी हो। अगर हम इसका यहाँ से कटिंग करेंगे तो चौड़ाई ज़्यादा हो जाएगी, कंधे गिरेंगे। तो हमें ढाई इंच की चौड़ाई लेनी है। एकदम हमारा ब्लाउज फिटिंग में आना चाहिए। हमें ये डिजाइन को देख के नहीं काटना है कि हमारी जो डिजाइन की चौड़ाई है उसको देख के हम काटें। तो यहाँ पे आप लोग जब भी गले की कटिंग करें तो वो ढाई इंच की चौड़ाई रखें। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कुछ पूछना है या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। और जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या है कि जो नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।